ओम वायुपुत्र अंजनी के लाल की जय। नमस्कार मित्रों, आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में तो कन्या राशि वालों आपकी साथ वीडियो की कुंडली खोल दी है। गुरुदेव के परिचय ने मित्रों आसपास कोई ना हो तब इस वीडियो को देखना, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत खास होगी। कोई मूर्ख ही होगा जो आज की इस वीडियो को नहीं देखेगा। मित्रों, जो सच्चाई आज हम आपको बताने वाले हैं वह सच्चाई थोड़ी कड़वी होगी, तो लाए सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तीन बार राधे राधे अवश्य ही लिख दीजिएगा। दोस्तों, इस समय आप सभी के लिए बहुत ही शानदार रहने वाला है। इस समय परमात्मा आपको तीन ऐसी खुशखबरी देंगे जिसे सुनने के लिए आप कई सालों से तड़प रहे थे। जो लोग कोशिश कर कर थक चुके दे देना, सफलता मिलने के कोई आसान नजर नहीं आ रहे थे, उन लोगों को बहुत जल्द परिणाम प्राप्त होने वाले हैं। आपके जीवन में दोस्तों एक ऐसा सुनहरा मौका इन 24 घंटे में आपको मिलेगा कि मानो दोस्तों आपकी जिंदगी पूरी तरीके से बदल जाएगी। दोस्तों, आपको उसे ध्यान रखना है कि आपको 24 घंटे में किसी का दिल दुखाकर कोई काम नहीं करना है, किसी का बुरा नहीं सोचा है, किसी का बुरा नहीं जाना है। आप यदि अपनी किस्मत पर भरोसा रखकर मेहनत करोगे तो भगवान आपका इस समय भरपूर साथ निभाने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों, आपको राधे पारिवारिक जीवन इस समय आपका काफी शानदार रहेगा। अपनों के साथ आप काफी अच्छा समय व्यतीत करेंगे। परिवार में यदि कोई छोटे मोटे मत भी चल रहे हैं तो वह मत भी समाप्त होंगे। शादी, जमीन जायदाद को लेकर दोस्तों भाई भाई में विवाद हो सकता है। पैसों के चलते दोस्तों परिवार में बहुत बड़े लड़ाई झगड़ा भी हो सकते हैं। तो आपके परिवार की एकता को कायम रखते हुए जीवन में आगे बढ़ना होगा। अपनों को साथ लेकर जीवन में आगे बढ़ना होगा। इस वीडियो के अंत में दोस्तों अपने आप को बहुत सटीक सावधानी बताइए। आपसे पुनः छोटा सा अनुरोध करूंगा कि आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि दोस्तों ऐसा वीडियो सालों में एक बार बनता है और गुरु से मैं बहुत जांच पड़ताल कर कर खास आपके लिए इस वीडियो का निर्माण किया है। इस वीडियो को बनाने में करीब तीन दिन की मेहनत लगी है, तो आप इस वीडियो को मामूली ना समझे, ये बहुत ही खास वीडियो है। तो आप लाइक करना ना भूले और गुरु जी की तारीफ करने के लिए जय गुरुदेव जरूर लिखें। साथ ही दोस्तों आपका नाम भी लिखिएगा कि आप कौन से शहर से वीडियो देख रहे हैं और आपका नाम क्या है। जीवन में समय हमेशा एक जैसा नहीं होता। आज समय अच्छा है तो कल बुरा भी आ सकता है। इसीलिए मनुष्य को हरदम हर परिस्थिति का सामना करने के लिए खुद को तैयार रखना चाहिए। यदि आप यह सोच रहे हैं कि आपके जीवन में केवल अच्छा ही अच्छा समय आएगा तो शायद आप बहुत बड़े मूर्ख हैं। इस वीडियो में दोस्तों हम आपको बताएंगे कि अगले 24 घंटे में आप पर कौन से दिन सबसे बड़े संकट आने वाले हैं जिनसे आपको बचाना है। आपके व्यापार में कौन सी मुसीबतें आएंगी, दफ्तर में आपको किन चीजों से बचना होगा, साथ ही स्वास्थ्य के मामलों में आपको कौन सी जोखिम नहीं उठाने हैं, सारी की सारी जानकारी और बड़े बड़े राज आज आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि यह समय आपके लिए अत्यंत लाभप्रद समय साबित होने वाला है। आपके ग्रहों में इन दिनों जो परिवर्तन होगा आपके लिए लाभ की स्थिति बना रहे हैं। ग्रह ग्रह नक्षत्रों की स्थिति पूर्ण रूप से आपके पक्ष में रहने वाली है। इस समय में आपको बताना चाहेंगे इस संबंधी मतलब कि इन इस समय में आप निवेश संबंधी जो भी योजनाएं बना रहे हैं उन पर ध्यान आप केंद्रित रखें। कहीं भी निवेश करना चाहते हैं, अत्यंत लाभप्रद समय है, लाभ मिलेगा आपको। इस समय का सदी उपयोग करें, बहुत ही अच्छा समय रहने वाला है आपके लिए। साथ ही साथ साथ किसी संतान की भी इनकम होने से घर में खुशी का वातावरण रहेगा। इस समय संतान की तरफ से आपको कोई सुख मिल सकता है, उनके करियर संबंधी कोई खुशखबरी आपको मिल सकती है। जो नौकरी करते हैं तो नौकरी संबंधित कोई खुशखबरी आपको मिल सकती है, पढ़ाई से संबंधित कोई खुशखबरी मिल सकती है आपको। संतान पक्ष से खुशखबरी आपको इस समय में मिलेगी। और आपको यह भी बता दें कि इस समय घर परिवार में विवाह या फिर सगाई संबंधी मांगलिक कार्यों की रूपरेखा भी बनेगी इस समय। और यह वह समय होगा जब आप अपना नया वाहन या फिर मकान खरीद सकते हैं, प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। इसमें भी आपको लाभ पहुंच सकता है, यह भी इच्छा आपकी पूर्ण हो सकती है। और जो पिछले कुछ कुछ समय से रुके हुए कार्य थे वे भी आपके पूर्ण होने वाले हैं इस समय में। और साथ ही साथ आपको यह भी बता दें कि इस समय में आपकी तरक्की देख, आपको सफलताओं की तरफ जाता देख जो आपके दुश्मन हैं वे भी आपसे जलेंगे, लेकिन उन दुश्मनों का कोई भी दुष्प्रभाव आपके ऊपर नहीं पड़ने वाला। बेझिझक आगे बढ़े। और साथ ही साथ इस समय में आप जितना संभव हो सके गरीब और जरूरतमंद लोगों की भी मदद करें, जितना आपसे बने कुछ ना कुछ तो जरूर करें। आप अनन धन वस्त्र कुछ भी बने, जो भी बने। और आपको बताना चाहेंगे यह वह समय होगा, इस समय आप सब काम योजनाबद्ध तरीके से करेंगे और आपको अवश्य ही सफलता मिलेगी। किसी सहार्य कार्य की वजह से समाज में आपका मान सम्मान मिलेगा। कोई ऐसा कार्य आप करेंगे जिससे मान सम्मान में आपकी बहुत प्रशंसा होगी। युवा वर्ग बहुत समय से अपने करियर को लेकर संघर्षरत थे, उन्हें भी कोई बड़ी खुशखबरी प्राप्त हो सकती है, नौकरी से संबंधित या पढ़ाई से संबंधित। और साथ ही साथ जो लोग बेरोजगार हैं उनके लिए भी रोजगार प्राप्ति के कुछ अवसर इनको प्राप्त हो सकते हैं। जो भी अवसर मिले हाथ से नहीं जाने देना है, आपको दृढ़ निश्चय से आपको आगे बढ़ना है, सफलता अवश्य मिलेगी। और आपको बताना चाहेंगे कि इस समय आप अपने कार्य को जो भी कार्य करें सीक्रेट अपने तक ही सीमित रखें। दोस्तों, गुप्त तरीके से ही कोई भी कार्य करें, किसी के सामने जाहिर ना करें कि आप यह करना चाहते हैं, वह करना चाहते हैं, अन्यथा आपको कोई लाभ नहीं मिलेगा। समय तो आपके लिए अच्छा है, लेकिन बिना किसी को कुछ बताए चुपचाप तरीके से शुरू करें। इसको मतलब कि किसी को नहीं बताना कि आप यह करने वाले हैं, नहीं तो वो आपके सीक्रेट लीक हो सकते हैं और कोई इसका फायदा उठा सकता है। बहुत ही अच्छा समय रहेगा। वैसे तो जो भी कार्य करेंगे सफलता आपको मिलेगी ही मिलेगी, किसी की कोई आवश्यकता नहीं है, आप अपने आप ही आगे बढ़े, सफलता आपके कदम चूमेगी। इस समय में सफलताओं के झंडे गाड़ने वाले हैं। और साथ ही साथ आपको यह भी बता दें, हमने पहले भी आपको आगाह किया है कि कोई भी कोई भी काम करें, आप बहुत मन में सरलता का भाव रखें, प्रशंसा का भाव रखें, क्रोधित ना हो आप, अन्यथा यही आपके विनाश का कारण बन जाएगा। क्रोधित नहीं होना है, वाणी पर मधुरता बनाकर रखनी है। सफलता आपको जरूर मिलेगी, नहीं तो यह आपका गलत व्यवहार आपके बने बनाए कामों को बिगाड़ देता है। यही आपकी कमजोरी है। इस बात पर आप जरूर ध्यान केंद्रित रखें कि गलत वाणी नहीं बोलनी है आपको। और आपको साथ ही साथ यह भी बताना चाहेंगे कि यदि आप किसी को पैसा देते हैं इस समय तो पैसे का लेन देन करते समय सावधानी आपको बरतनी जरूरी है। क्या कि यह निश्चित कर ले कि यह पैसा आपको कब मिलने वाला है। वैसे तो कोशिश करें कि आप किसी को पैसा उधार ना ही दें तो अच्छा रहेगा। कोई ऐसी मजबूरी पड़ जाए कि देना पड़े वह अलग बात है, लेकिन कोशिश करें कि ना ही दे तो अच्छा रहेगा, अन्यथा आपका पैसा फंस सकता है। बहुत सोच समझ कर करें। और सबसे बड़ी बात आपको यह बता दें, घर के बड़े बुजुर्गों की सेवा कोई भी आप अवहेलना न करें। उनकी सेवा के प्रति बड़े बुजुर्गों की सेवा का भाव मन में जरूर रखें, उनकी अवहेलना ना करें। अपने जिद्दी स्वभाव को लचीला बनाए, लाभ मिलेगा आपको। और साथ ही साथ बताना चाहेंगे प्रेम संबंधी बातों को। तो दोस्तों, अविवाहित के लिए इस समय मनो अनुकूल रिश्ता आने की भी संभावना है, जिससे मन प्रसन्न रहेगा। आपका प्रेम संबंधों में प्रगढ़ बनेगी, बहुत अच्छा समय रहेगा। यदि पति पत्नी के बीच कोई नोक झोंक चल रही है तो वह अल्प प्रयास से ही दूर हो जाएगी। प्रेम संबंधों में पुनः मधुरता लौटेगी। और आपको यह भी बताना चाहेंगे, बहुत ज्यादा डिसिप्लिन होना जीवन साथी के साथ कुछ तकरार उत्पन्न कर सकता है। माहौल खुशनुमा बनाने के लिए कुछ मनोरंजन व उपहार देने संबंधी कार्यक्रम बनाएं। इससे प्रेम संबंधों में प्रगढ़ आएगी और दाम्पत्य जीवन में आपके मधुरता बनी रहेगी और घर परिवार में भी खुशियों का माहौल रहेगा। और साथ ही साथ आपके करियर संबंधी, व्यापार बिजनेस संबंधी चर्चाओं पर बात करें। तो दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि जो लोग नौकरी करते हैं तो नौकरी पर करते समय उनको कुछ सावधानियां बरतनी होंगी कि कोई आपके सहयोगी आपको क्षति भी पहुंचा सकते हैं। इस समय आपका कोई सीक्रेट लीक कर कर इधर उधर कर सकते हैं, जिससे कि आपको नीचा देखना पड़े, अपमानित होना पड़े, तो सावधान आपको रहना है।
बशर्ते आप नौकरी पेशा व्यक्ति अपने काम में ज्यादा से ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। आज का दिन आपके लिए बहुत खास होगा। आपको अपने मन की बात बताने का मौका मिल सकता है, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि आपके मुंह से कुछ ऐसा ना निकले जिसके लिए बाद में आपको पछताना पड़े। अपनी बात छोटे और अर्थपूर्ण तरीके से पूरी करें। आपको अपने पार्टनर से खुलकर बात करने के और भी मौके मिलेंगे। जो बात आपके मन में कई दिन से है उसे सामने आने दें। आज का दिन अपने विरोधियों को आमंत्रित करने एवं अपने बुनियादी ढांचे और अपनी ताकत को दिखाने का एक सही दिन है। इसकी वजह से आपके धुर विरोधी बोली से पहले ही हार जाएंगे या किसी परियोजना पर आप अपने हस्ताक्षर कर पाएंगे जो कि आपके व्यवसाय को आगे की ओर ले जाएगा। उच्च प्रतिष्ठा वाला पद आपको प्रदान होगा जो कि आपकी ताकत और धन में वृद्धि करेगा। रियल एस्टेट से जुड़ रहे लोगों के लिए बहुत अच्छा दिन है। आपके निवेश पर अच्छा लाभ मिलेगा। किसी भी तरह के विवाद से बचे। आपका स्पष्टीकरण मुद्दों को जटिल ही करेगा। आप कुछ नया सीखना चाहते हैं, इससे आपको औरों के मुकाबले तरजीह मिलेगी। चाहे आप केवल साधारण रूप से गिटार ही सीखें। आप पिछले कुछ दिनों से अस्वास्थ्यकर खाना खा रहे हैं, कई बार डिनर भी बाहर हो चुका है। इन सब का नतीजा यह होगा कि आज आपको पाचन तंत्र की परेशानी होने वाली है। अपच और पेट दर्द हो सकता है। आपको अपने खाने पर नियंत्रण करना होगा, पानी भी अधिक पीना होगा। आपको अपने दांतों की सफाई का भी बहुत ध्यान रखना होगा। आज अपने अपने संबंधों में अधिक तर्क और सवाल जवाबों से काम लेंगे। किसी अच्छे आदमी के साथ इस तरह का औपचारिक व्यवहार उसे नाखुश कर सकता है, जिससे दिन असफलता में बदल जाएगा। जबकि आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता था। अपनी और अपने पार्टनर की सेंसुअलिटी को नए सिरे से तलाश करें। आज के दिन आपका जोर निवेश और धन पर रहेगा। अपने आप पर नियंत्रण रखें। आज के दिन संपत्ति के बारे में खोज खबर कर सकते हैं, पर किसी भी तरह के धन वृद्धि उद्यम में ना फंसे। वेतन वृद्धि के लिए अपने वरिष्ठ अधिकारियों पर दबाव ना डालें। इसके लिए अभी सही समय नहीं है। उत्तम रहेगा कि अपने वर्तमान संगठन में अधिक ज्ञान प्राप्त करने की कोशिश करें। आज आप एक बहुत बड़ी साझेदारी को अंतिम रूप देने वाले हैं, लेकिन आपको अपने पार्टनर को अपने मिशन और लक्ष्यों के बारे में स्पष्ट बता देना चाहिए। यदि कोई विवाद हुआ भी तो आपके भावनाओं में बह जाने की संभावना है। इस प्रवृत्ति पर नियंत्रण रखें। आप दिन का अंतिम हिस्सा किसी बौद्धिक कार्यकलाप या कलाकारी संबंधी रुचि में लगा सकते हैं। आप पिछले कुछ समय से अपनी अंतरात्मा की आवाज को उपेक्षित करते आ रहे हैं, जो आपको स्वस्थ जीवन के तरीके अपनाने के लिए कह रही है। आप हमेशा से जानते हैं कि क्या करना सही है, लेकिन कर नहीं पा रहे थे। आज आप इस पर ध्यान देंगे। आज आप अपना पूर्ण रूप से विश्लेषण करेंगे, क्योंकि अब आप और अधिक लापरवाही के मूड में नहीं हैं। ऐसी योजना बनाएं जिस पर आप चल पाएं।
आज आपके संबंध को एक नया रूप मिलेगा। आप पूरा दिन अपने पार्टनर के साथ बिताएंगे और आपको उनकी कुछ नई खूबियां भी पता चलेंगी, जिससे आपकी खुशी दुगुनी हो जाएगी। आप उनके प्रति बेहद लगाव महसूस करेंगे और आगे चलकर उनके साथ विवाह का फैसला भी ले सकते हैं। हालांकि कुछ चुनौतियां आपके सामने आ सकती हैं, उनसे आपको सावधान रहना होगा। आज इस बात के जबरदस्त संकेत है कि आप अपने कार्यक्षेत्र का परिवर्तन कर सकते हैं या आपके कार्यक्षेत्र से जुड़ी दिशा का बदलाव हो सकता है। अभी तक आप जिस चीज को शौकिया तौर पर लेते थे, वही चीज आपके लिए धन उपार्जन का रास्ता बन सकती है। यहां तक कि आप अपनी नौकरी भी इस काम के लिए छोड़ सकते हैं। हालांकि यह एक बहुत ही जोखिम काम लगे, पर इसके परिणाम आगे जाकर काफी उत्साहित करने वाले हैं। इस चीज में समय लग सकता है, पर धन की दृष्टि से यह काफी उत्साहजनक है। आप आपको आज भावनात्मक और वित्तीय दोनों तरह का नुकसान हो सकता है। हालांकि आप आसानी से इससे बच भी सकते हैं अगर आप उन लोगों से दूरी बना ले जो अपने फायदे के लिए आपको जबरदस्ती इन चीजों में घसीटना चाहते हैं। आज का दिन आराम से बिताएं और अपने उन घावों को भरने की कोशिश करें जो पिछली बातों से आपको मिले हैं। आप अपनी खुद की देखभाल करने में सक्षम हैं और अपना सब काम खुद ही करते हैं, लेकिन ऐसे करने में आपने सभी अपनों से एक दूरी सी बनाई हुई है और इससे आपके दिमाग और आत्मा के स्वस्थ विकास में बाधा पहुंच रही है। इसीलिए अपने आसपास लोगों से मिलने जुलने की कोशिश करें। आप कैसा जीवन जी रहे हैं, इस बारे में उनकी राय भी जानने की कोशिश करें। आज परिवार के साथ कोई कार्यक्रम बनाएं। आप पिछले समय में अपनी व्यस्तता के लते परिवार को बहुत कम समय दे पाए हैं। अब समय आ गया है कि आप अपनी उस कमी को दूर कर लें। चाहे आप कितने भी व्यस्त हो, आपको परिवार के साथ पिकनिक आदि की योजना बनानी चाहिए, बहुत मजा आएगा। वह घुड़सवारी या तैराकी आदि की योजना भी बना सकते हैं। इस मजेदार समय में प्रकृति के नजारों का आनंद लेना ना भूलें। आप स्वभाव से गंभीर हैं और अपने कार्य करने के लिए प्रतिबद्धता का फल अब मिलने का समय है। दिन के अंत में प्रमुख वित्तीय लाभ की भी संभावना है जो आपने ईमानदारी और कड़ी मेहनत से अर्जित की है। लेकिन आपको केवल जिम्मेदारी और कर्तव्य की भावना से कार्य नहीं करना चाहिए, बल्कि कार्यों को करने में हास्य की भावना विकसित करें ताकि आपको कार्य करते हुए आनंद की प्राप्ति हो। आप एक पारिवारिक व्यक्ति हैं। पारिवारिक मूल्य ही आपकी सफलता का स्रोत है। आज भी शुभ की शुरुआत आपके घर से ही होगी और आपको नई कामयाबी दिलाएगी। आप विशेष लय में हैं। आज का दिन सार्थक होगा।
मुश्किल समय में भी अपनी मुस्कान और हौसला बनाए रखें। आपकी सकारात्मक दृष्टि आपको औरों से अलग मुकाम पर ले जाएगी। आज आपको आराम करने की जरूरत है, लेकिन इसका यह मतलब बिल्कुल नहीं है कि आप पूरा दिन सोफे पर लेटे हुए जंक फूड खाते रहे। आपको आराम के लिए कुछ रिलैक्स जरूर करें। तो आइए अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरुजी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि जब हमारे दांत नहीं थे तो भी हमारे आहार की व्यवस्था माता के दूध के रूप में प्रभु ने की थी। तो जब दांत आ गए हैं तो भी प्रभु हमारे आहार की व्यवस्था करेंगे। ये दृढ़ विश्वास हमें जीवन में सदैव होना चाहिए। मित्रों, चाहे कितनी भी मुश्किल परिस्थिति हो, चाहे कैसा भी समय हो, हर परिस्थिति और हर समय हमें प्रभु पर डटकर विश्वास रखना चाहिए। तो गुरुजी का ये ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। तो आइए अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना बात करते हैं अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण समय अंतराल की। मित्रों, इस समय के अंतराल में आपको ध्यान रखना है कि सबकी स्वभाव के चलते आपको हार का मुंह देखना पड़ डीएच सकता है। और यह बात भली भांति समझ लें कि दुख की गड्ढी में आपका संचित धन ही आपके काम आएगा, इसलिए अपने धन को संचय करने का विचार बनाएं। मित्रों, क्योंकि आने वाले समय में आपको पैसों की अहमियत समझ आने वाली है। आप देखेंगे कि जीवन के लिए कितना पैसा जरूरी है, इसलिए फिजूल खर्ची पर जितना जल्दी हो सके आपको पूर्ण विराम लगा देना है और अपने धन पर पूरी तरह से नियंत्रण करना पड़ेगा। और मित्रों, आपकी सबसे बड़ी एक आदत यह है जो पूरी है कि आप हर किसी को शक की नजर से देखते हैं। जरूरी नहीं है कि जीवन में आप जिसके जितने करीब रहेंगे उसे उतनी ही शक की नजर से देखेंगे। सबको प्यार से पेश आएं मित्रों, और सबके साथ अच्छा एवं मधुर व्यवहार बनाकर रखें। अपने बच्चों के लिए योजना बनाने के लिहाज से यह समय बहुत अच्छा है। बच्चों को यदि आप विदेश कहीं बाहर जाने की सोच रहे हैं या योजना बना रहे हैं तो भेज सकते हैं। मित्रों, परिवार की राय लेकर, अपनी जीवन संगिनी की राय लेकर आपको बता देते हैं कि इस समय के अंतराल में किसी दिलचस्प कोई ऐसा इंसान जिससे मिलकर आपका दिल गदगद हो जाएगा, उससे मिलने की प्रबल संभावना है और लंबित पढ़ी योजनाएं पूरी होने की दिशा में आगे बढ़ेगी। यानी कि जो योजनाएं लंबे समय से रुकी हुई हैं और उनके आगे बढ़ने की अब तक आपको कोई भी मार्ग नहीं मिले हैं, तो ग्रह स्पष्ट इशारे कर रहे हैं, संकेत दे रहे हैं कि उन योजनाओं को मूर्त रूप देने का समय आ गया है। आप कोई नई पुस्तक खरीद कर किसी कमरे में खुद को बंद करके पूरा समय गुजार सकते हैं और यह समय जीवन में आपको बहुत बढ़िया अनुभव देगा।
मित्रों, यह समय एक तरह से वैवाहिक जीवन के लिए भी बहुत बेहतरीन रहने वाला है। आप देखेंगे कि आपका जीवन साथी आपके लिए हर वो चीज करेगा जिसकी आप अपेक्षा रखते हैं। मित्रों, घर में जब भी या फिर बैठे रहें, जीवन में यदि शांति नहीं मिल रहे तो इस मंत्र का जब भी मौका मिले मन में जाप करते रहे, बोलकर जाप करते रहे। मंत्र है ओम सूर्य नारायण नमो नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम नमः शिवाय। ये कुछ ऐसे छोटे छोटे मंत्र है जो जीवन में सकारात्मक ऊर्जा भरने का काम करते हैं और कभी भी हमारी सोच को नकारात्मक नहीं होने देते हैं। मित्रों, दूसरों की इच्छाएं आपका ख्याल रखने की इच्छा से टकराएगी। अब चूंकि आप इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि आप लोगों की भावनाओं का ध्यान रखेंगे, लोगों की भावनाओं का ख्याल रखेंगे, तो हर कोई व्यक्ति आपसे जुड़ना पसंद करेगा और हर कोई व्यक्ति आपको जिंदगी में अहमियत देगा। अपने जज्बातों को बांधें नहीं और वे काम करें जिससे आपको सुकून मिले। अर्थात मित्रों, जिन कामों को करने से हमें खुशियां मिलती हैं उन कामों को आंख बंद करके करना चाहिए, क्योंकि सुकून हमें उसी में ही मिलेगा। आपको जिन लोगों ने अतीत में अपना धन निवेश किया था उस धन से लाभ होने की संभावना बन रही है। अब जो मित्र आपको लाभ हो रहा है उस लाभ को आप कहीं प्रॉपर्टी या घर खरीदने में निवेश कर सकते हैं, क्योंकि समय उत्तम चल रहा है और इस समय के अंतराल में आप जीवन के हर वह सुख का अनुभव करेंगे जिन सुखों की प्राप्ति आप चाहते हैं। मित्रों, बहुत बेहतरीन बेहतरीन संभावनाएं बन रही हैं। जीवन में अपने सामाजिक जीवन को दरकिनार न करें और अपनी व्यस्त दिनचर्या में से थोड़ा सा समय निकालकर अपने परिवार के साथ किसी आयोजन में शिरकत करें। यह न सिर्फ आपका दबाव कम करेगा बल्कि आपकी झिझक भी मिटा देगा। मित्रों और रूमानी यादें आपके ऊपर छाई रहेगी। यह उन उम्दा दिनों में से एक दिन है जब कार्यक्षेत्र में आप अच्छा महसूस करेंगे। आपके सहकर्मी आपके काम की तारीफ करेंगे और आपका बॉस भी आपसे बहुत ज्यादा खुश होगा और खुश होकर आपके लिए उन्नति और पदोन्नति के मार्ग खोल सकता है। तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि पेट में गया जहर सिर्फ एक व्यक्ति को मारता है और कान में गया जहर सैकड़ों रिश्तों को मारता है। तो मित्रों, यदि आप कभी भी अपने कान से कोई भी सही या गलत बात सुने तो उस पर अच्छे से विचार अवश्य करना, क्योंकि कभी-कभी जो बातें सुनी होती हैं वह हमेशा सच नहीं होती है और कुछ बातें हमारे कानों में ऐसी बोली जाती है जिन पर हम आंख मूंद कर ना तो भरोसा कर सकते हैं और ना ही विश्वास दिखा सकते हैं। तो हमेशा ध्यान रखिएगा।
मित्रों, गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो मित्रों, आपका कंफ्यूजन बढ़ा रहेगा, अर्थात कंफ्यूजन के चलते कुछ निर्णय टालने पर डी एच सकते हैं, तो यह आपके लिए सही साबित होगा, क्योंकि अभी परिस्थितियां आपके अनुकूल नहीं हैं। अर्थात मित्र परिस्थितियां जो हैं थोड़ी सी डगमगा रही हैं, स्थिर नहीं हैं, ना तो इधर की ओर हैं न ही उधर की ओर। साथ ही मित्रों, ध्यान रखिएगा कि विद्यार्थियों को अधिक मेहनत करनी पड़ डी सकती है, लेकिन जितनी मेहनत करेंगे उतने ही सफलता आपके पैरों में होगी। और मित्रों, अपने लक्ष्य तक पहुंचने के लिए किसी रिश्ते को लेकर परेशान हैं तो तो उन्हें व्यक्त अवश्य करें। साथ ही जिस परिस्थिति से बचने का प्रयास कर रहे हैं उसका सामना कर लेंगे तो मन की शांति आएगी। और मित्रों, आपको अपने साथी के साथ मन की बातें खुलकर साझा करनी चाहिए। अर्थात आपका साथी आपसे क्या कहना चाह रहा है, किस विषय पर आपसे बात करना चाह रहा है, इन समस्त बातों को आपको ध्यान से सुन लेना है। साथ ही।